Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोग का स्वागत है। दोस्तों, बिहार police के सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी आ चुकी थी, आप सभी ने फॉर्म भरा। अब इसका एग्जाम 22 दिसंबर को होना है, लेकिन ठीक उससे पहले वेबसाइट पर आज 24 नवंबर 2019 को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें आपको जो एक्साइज का एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है, एक्साइज बिहार police के जो एक्साइज सब इंस्पेक्टर का जो एग्ज़ाम हुआ था 2018 वाली वैकेंसी का, उसका आज कट ऑफ जारी किया गया है, ठीक है, क्योंकि रिजल्ट तो पहले ही जारी कर दिया गया था, तो कट ऑफ और स्कोर्स वो जारी कर दिया गया है। तो जिन कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था वो अपना स्कोर चेक कर सकते हैं कि उनको कितना मार्क्स आया है, और कट ऑफ देख करके ये भी देख सकते हैं कि कितने कट ऑफ से सिलेक्शन हुआ है। और ये कट ऑफ आपके Bihar police sub inspector exam 2019 के लिए आपको काफ़ी जो है इससे एक हेल्प मिलेगी कि आपको अपनी तैयारी किस रूप में ले जानी है, किस दिशा में ले जानी है, कहाँ तक स्कोर जा सकता है, उसको ध्यान में रखते हुए आप अपने जो 2019 के सब इंस्पेक्टर की है उसकी तैयारी कर सकते हैं। तो अब एक महीने का ही समय लगभग रह गया है। यहाँ पर देखिए, इस नोटिस को हम लोग देख लेते हैं कि क्या कहा गया है इस नोटिस में, और उसके बाद यहाँ पर जो मार्क्स के लिए जो इन्होंने वेबसाइट दी है उस पर भी हम लोग चर्चा कर लेंगे, और उसके बाद कट ऑफ मार्क्स पर भी हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पर जो सबसे इम्पोर्टेंट इस नोटिस के अंदर ये कहा गया है, देख लीजिए, जो बिहार police की संदर्भ विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार अठारह और दो दो हज़ार अठारह दोनों के लिए। तो एक दो हज़ार अठारह जो था ये उसके लिए था, ए एस आई के लिए था, तो इसको अभी हम लोग छोड़ देते हैं। दो दो हज़ार अठारह जो था सब इंस्पेक्टर एक्साइज के लिए था, और इसमें एक सौ चौहत्तर रिक्तियाँ थी, ठीक है। एक सौ चौहत्तर जो थी वो आशु लिपिक की थी, ए एस आई की। और इसके अलावा जो 2000, ये जो दो दो हज़ार अठारह वाली है जो सब इंस्पेक्टर की, उसकी मात्र 126 वैकेंसी थी। सबसे पहले तो आपको ये देना है कि सिर्फ 126 वैकेंसी थी सब इंस्पेक्टर के लिए, ठीक है। और इसकी जो परीक्षा ली गई थी वो उसके चरणों का जो अंतिम परीक्षा फल है वो उन्नीस नौ और पच्चीस दस को प्रकाशित किया, यानी 25 अक्टूबर को फाइनल रिजल्ट इसका आया था। और इसके बाद ये इन्होंने बताया है कि 24 नवंबर यानी आज से ही ये लिंक अवेलेबल है। आप अपना रोल नंबर और जन्म तिथि डालकर अपना जो प्राप्तांक है वो देख सकते हैं कि आपने कितना स्कोर किया है, ठीक है, आपको कितने मार्क्स आए हैं। आयोग की वेबसाइट पर यह लिंक जो है वो 24 नवंबर से लेकर के 5 दिसंबर तक एक्टिव रहेगा, उसके बाद ये डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब हम लोग देखते हैं कि कट ऑफ कितनी गई है, ठीक है। कट ऑफ देखिए, कट ऑफ यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो महत्वपूर्ण सूचना विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार अठारह जो सब इंस्पेक्टर एक्साइज वाले का है उसके बारे में यहाँ पर हम लोग देखेंगे, जिसमें 126 वैकेंसी थी। मेल कैंडिडेट जनरल के लिए जो कट ऑफ गई है एक सौ छत्तीस दशमलव चार और फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ तीन दशमलव आठ, ठीक है। तो आप सबको पता है कि 200 मार्क्स का जो है वो एग्जाम होता है, और इसमें जो प्री है वो 200 एग्जाम का मार्क्स होता है, और इसके अंदर 136 मार्क्स की कट ऑफ गई है। तो 200 में 136 गई है, तो इसमें आप अंदाज़ा लगाइए ये कितनी गई है, ठीक है। पैंसठ और तीन, अड़सठ के आसपास लगभग जो है वो कट ऑफ गई। अड़सठ इंटू दो करेंगे आप तो 136 आएगा। ये कट ऑफ गई है प्री की।
मेंस में ये कट ऑफ चली गई है एक सौ इक्यावन, ठीक है। एक सौ इक्यावन का मतलब हो गया यहाँ पर आप पचहत्तर दूना डेढ़ सौ, seventy five point five percent, ठीक है, ये चली गई है मेंस के अंदर। उसके बाद अगर आप देखेंगे फाइनल सिलेक्शन कहाँ तक गया है, तो फाइनल सिलेक्शन चला गया है यहाँ पर आप देखिएगा 76.5 पर, ये फाइनल सिलेक्शन पर गया है, यानी एक सौ तिरपन। तो फाइनल सिलेक्शन जो हुआ है वो एक सौ तिरपन पर हुआ है। लास्ट जो डेट ऑफ बर्थ यूज़ की गई है दो सात नब्बे, क्योंकि वहाँ पर उन्होंने देखा होगा कई कैंडिडेट का ये स्कोर मैच किया होगा एक सौ तिरपन। उसकी तरह से फीमेल का एक सौ तीन पॉइंट आठ, आप इसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर लीजिएगा, एक सौ छब्बीस दशमलव चार मेंस के लिए और फाइनल सिलेक्शन एक सौ चौंतीस दशमलव छः। क्योंकि ये कट ऑफ इसलिए ज़्यादा है क्योंकि सीट यहाँ पर सिर्फ एक सौ छब्बीस थी, ठीक है। Bihar SI का जो एग्ज़ाम 2019 का होने वाला है, इस एग्ज़ाम की कट ऑफ ऑब्वियसली इस कट ऑफ से नीचे जाएगी, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना, प्री एग्ज़ाम के लिए जो कट ऑफ जाएगी वो इस कट ऑफ से बिल्कुल नीचे जाएगी, क्योंकि वहाँ पर जो सीट है लगभग दो हज़ार सीट आप मान के चलिए, ठीक है, चौबीस सौ के आसपास की वैकेंसीज है। अगर आप देखेंगे तो मैं आपको यहाँ पर एडवर्टीजमेंट नंबर में यहाँ दिखा देता हूँ कितनी टोटल वैकेंसीज है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो विज्ञापन संख्या इस बार का है, इसमें आप देखिए दो हज़ार चौंसठ तो police अवर निरीक्षक के लिए यानी police सब इंस्पेक्टर के लिए है, उसके बाद परिचारी के लिए दो सौ पंद्रह है, उसके बाद जो सहायक अधीक्षक कारा है उसके लिए एक सौ पच्चीस है। तो आप इन सबको जोड़िएगा तो लगभग चौबीस सौ वैकेंसीज हैं जो आपके दो हज़ार उन्नीस में है। तो डेफिनेटली इसका जो कट ऑफ होगा, आप मान करके चलिए कि आप अगर आप पैंसठ के आसपास, पैंसठ परसेंट के आसपास अगर अपना स्कोर रखते हैं, ठीक है, साठ से पैंसठ के बीच इसका कट ऑफ जो है वो जाएगा प्री के एग्जाम के लिए। लेकिन आपको मेंस में उससे थोड़ा सा अच्छा करना होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं डिफरेंस मेंस में कितना चला जाता है, ठीक है, लगभग दस परसेंट का डिफरेंस चला जाता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। सात से दस परसेंट का डिफरेंस जो है वो मेंस एग्जाम में चला जाता है, और फिर फाइनल एग्जाम में जाते जाते एक दो परसेंट जो फाइनल सिलेक्शन है उसमें एक दो परसेंट का फ़र्क पड़ता है आपकी जो मेंस की कट ऑफ है उसके थोड़ा सा ऊपर, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इन सभी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप अपनी Bihar SI की तैयारी, अब जो आपके पास छब्बीस से अट्ठाईस दिन का समय आपके पास शेष रह गया, लगभग एक महीना मानिए, इस समय के अंदर आपको किस तरह से तैयारी करनी है उस चीज़ का पूरा रणनीति आप तैयार कर लीजिए। और उसके बाद टेस्ट सीरीज ज़रूर ज्वाइन कीजिए। हम डेली यहाँ पर टेस्ट सीरीज भी लाते हैं और उस डेली टेस्ट सीरीज का डिस्कशन भी करते हैं। देखिए आपको स्कोर किस तरह से चेक करना है, यहाँ पर आपको जो अपना एग्जाम है वो सेलेक्ट करना है, यानी एक दो हज़ार अठारह में अपीयर हुए थे या आप दो दो हज़ार अठारह में अपीयर हुए थे, ये आपको सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर अपना जो रोल नंबर है वो एंटर करना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर एंटर करनी है। उसके बाद यहाँ पर जो कैप्चा कोड ये दिख रहा है आपको, ये इमेज ये वाली यहाँ पर फिल करनी है और उसका सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपको आपका स्कोर दिख जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस है आपको किस तरह से अपना रिजल्ट चेक करना है। कट ऑफ के बारे में हमने बता ही दिया, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने ये लिंक दे दिया जहाँ से आप अपना स्कोर चेक कर सकते हैं। Thank you so much, आप सभी लोग का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।